Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आज का ये वीडियो जो आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, यदि अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यहाँ पर जो हम लोग देखने वाले हैं जो आपका SSC CHSL का एग्ज़ाम हुआ था 2020 में 12 से 26 अक्टूबर तक टोटल जो है 12 शिफ्टों में आपका ये एग्ज़ाम लिया गया था, ठीक है। तो जीके के जो है टोटल आपके यहाँ पर 3000 प्लस क्वेश्चन जो है वो देखने वाले हैं, ठीक है। और वो भी आपको एक्स्ट्रा फैक्ट जो है सहित आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो एसएससी से रिलेटेड पल पल के अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। और वीडियो के लास्ट में मैं ये भी आपको बताऊंगा कि आप ये जो है सारे शिफ्ट का जो है पीडीएफ जो है कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो दोस्तों हम लोग 12 अक्टूबर का जो आपका एग्जाम लिया गया था प्रथम पाली में, उसके जो है जीके जीके का जो है क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो आपका जो पहला क्वेश्चन आया था दोस्तों कि हड़प नीति जो ये किसने लागू की थी। तो देखिए ये जो हड़प नीति लागू किए थे ये लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में जो है लागू किया गया था। तो लॉर्ड डलहौजी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यदि आगे एग्जाम में कोई भी आपसे एग्जाम में अगर क्वेश्चंस पूछा जाए कि ये जो राज्य हड़प नीति जो है ये कब अपनाई गई थी, तो ये भी आपको याद रखना है कि ये जो राज्य हड़प नीति है ये आपका 1848 ईस्वी को जो है इसे अपनाया गया था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और इसे जो है व्यक्तिगत का जो है सिद्धांत भी कहा जाता है, ठीक है। राज्य हड़प नीति को जो है व्यक्तिगत का सिद्धांत भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि कंप्यूटर में जो है निम्नलिखित में से कौन सी इकाई डेटा को जो प्रोसेसिंग के लिए जिम्मेदार होती है तथा कंप्यूटर के इलेक्ट्रॉनिक मस्तिष्क के नाम से भी जो है जाना जाता है। तो देखिए कंप्यूटर के इलेक्ट्रॉनिक मस्तिष्क के नाम से जो है ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको आप सीपीयू भी बोलते हैं, ठीक है, तो सीपीयू को जो है जाना जाता है, ठीक है। तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि कलकत्ता में जो है भारतीय सांख्यिकी संस्थान यानी आईएसआई की स्थापना जो है किसने की थी। तो देखिए आईएसआई का जो फुल फॉर्म होता है वो आपका इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट होता है, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म आपको याद रखना है। और इसकी जो स्थापना किए थे ये प्रसाद चंद्र महालनोबिस ने किया था। तो प्रसाद सॉरी प्रशांत चंद्र महालनोबिस जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कब किया था इन्होंने स्थापना, तो ये भी आपको याद रखना है दोस्तों कि 17 दिसंबर 1931 ईस्वी को जो है इन्होंने किया था, ठीक है। 17 दिसंबर 1931 ईस्वी को जो है इन्होंने आईएसआई की जो है स्थापना की थी। और आपको ये भी बता दूं दोस्तों कि इस संस्था को जो है राष्ट्रीय महत्व की संस्था का गौरव भी जो है प्राप्त है, ठीक है। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे आया था दोस्तों कि भारत में हर साल जो है संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है। तो देखिए भारत में हर साल जो है संविधान दिवस जो है ये 26 नवंबर को मनाया जाता है। तो 26 नवंबर जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। 26 नवंबर को क्यों मनाया जाता है, तो मैं आपको बता दूं कि 26 नवंबर उन्नीस ईस्वी को जो है ये संविधान बनकर तैयार हुआ था, ठीक है। और भीमराव अंबेडकर के 125वें जयंती के वर्ष के रूप में जो है ये 26 नवंबर 2015 को जो है संविधान दिवस मनाया जाने लगा। तो ये अगर पूछा जाए कभी भी कोई भी एग्जाम में कि संविधान दिवस जो है कब से मनाया जाने लगा, तो ये आपको याद रखना कि ये जो है 2015 ईस्वी 2015 से जो है ये संविधान दिवस मनाया जाने लगा, ठीक है। और ये किसकी जयंती पे, तो भीमराव अंबेडकर की जो 125वीं जयंती थी उसके वर्षगांठ में जो है ये मनाया जाने लगा, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ से एक क्वेश्चन आपका और पूछा जाता है दोस्तों कि संविधान सभा में जो है, संविधान सभा बनने में जो है कितना टाइम लगा था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि हमारा जो संविधान बना था वो दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन लगे थे, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन जो है ये टाइम लगा था, तो ये टाइम भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है किस वन को मानसून वन के नाम से भी जो है जाना जाता है, ठीक है। तो देखिए जो मानसून वन के नाम से जो जाना जाता है वो उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन को जो है जाना जाता है। तो उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है किस भारतीय अभिनेत्री को जो है मानसिक स्वास्थ्य के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए विश्व आर्थिक मंच द्वारा, यानी जिसको आप वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भी बोलते हैं, ठीक है, दिए जाने वाले 2020 क्रिस्टी सॉरी क्रिस्टल अवार्ड के लिए किसे चुना गया है? तो देखिए ये जो क्रिस्टल अवार्ड के लिए 2020 में जो चुना गया था ये दीपिका पादुकोण को चुना गया था। तो दीपिका पादुकोण जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। दीपिका पादुकोण ने जो इवेंट में बताया था कि डिप्रेशन संग अपनी जंग के बारे में बात की थी, ठीक है। इन्होंने जो है डिप्रेशन के बारे में जो है बताया था, तो इस कारण जो इन्हें क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आया था दोस्तों कि आतिश ए चिनार मतलब कि फ्लेम्स ऑफ चिनार निम्नलिखित में से जो है किस राजनेता की आत्मकथा है? तो देखिए ये जो आतिश चिनार है ये जो है शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की जो है आत्मकथा है। तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि लोहे को जंग से बचाने के लिए जो है जस्ते की सुरक्षात्मक परत चढ़ाई जाती है, इस प्रक्रिया को जो है किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए जस्ते की सुरक्षात्मक जो परत चढ़ाई जाती है इस प्रक्रिया को जो जाना जाता है वो गैल्वेनीकरण यानी गैल्वेनाइजेशन के नाम से जाना जाता है। तो गैल्वेनीकरण जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जो है यह उल्लेख किया गया है कि लोकसभा में जो एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष आवश्यक रूप से होना चाहिए। तो देखिए ये जो अनु आ, अनुच्छेद में कहा गया है वो अनुच्छेद तिरानवे में जो ये कहा गया है, उल्लेख किया गया है कि लोकसभा में जो आपका एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष जो है आवश्यक रूप से होना चाहिए। तो अनुच्छेद 93 जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। बात कर ले अनुच्छेद इक्यासी के बारे में दोस्तों, तो देखिए अनुच्छेद इक्यासी में जो आपके लोकसभा की संरचना को जो है परिभाषित किया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है। आगे के एग्जाम में अगर पूछा जाए कि लोकसभा की संरचना को जो है किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है, तो ये अनुच्छेद इक्यासी में जो इसे परिभाषित किया गया है, ठीक है।
और वर्तमान में जो लोकसभा के अध्यक्ष यानी स्पीकर है वो ओम बिरला है, तो ये भी आपको याद रखना है। आगे के एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चंस पूछा जाए कि वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है तो ओम बिरला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि Pankaj Advani IBSF world billiards championship जो है ये कितनी बार जीत चुके हैं, ठीक है। तो देखिए आईबीएसएफ का जो वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप जो जीत चुके हैं पंकज आडवाणी, ये टोटल जो है 22 बार जीत चुके हैं, तो 22 जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो ये जो जल विज्ञान है ये समुद्र विज्ञान से संबंधित है, ये जो मानव विज्ञान था वो आपका सांस्कृतिक भूगोल से संबंधित था, जानसिकी सॉरी जनसांख्यिकी जो है ये जनसंख्या भूगोल से संबंधित है, लेकिन ये जो भूमि विज्ञान था ये पादप भूगोल से संबंधित नहीं है। तो ऑप्शन टू जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि 2 दिसंबर 2019 को जो है कौन भारतीय नौसेना को जो है पहली महिला पायलट बनी है, ठीक है। तो देखिए जो लेफ्टिनेंट जो आपकी शिवांगी सिंह थी वो भारतीय नौसेना की जो है पहली महिला पायलट बनी है, ठीक है। तो शिवांगी सिंह जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है किस कंपनी को सितंबर 2019 में जो है कार्बन न्यूट्रल नाउ वर्ग and you sorry global climate action award के लिए चुना गया था। तो ये जो कंपनी को चुना गया था 2019 में वो इन्फोसिस को चुना गया था। तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि ICC cricket of the year के लिए जो है सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जीतने वाले पहले खिलाड़ी कौन है। तो देखिए आईसीसी ऑफ द ईयर के लिए जो है सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जीतने वाले जो पहले खिलाड़ी थे वो विराट कोहली थे। तो विराट कोहली जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बता दें दोस्तों कि आईसीसी 2019 स्पिरिट ऑफ क्रिकेट का जो अवार्ड है ये भी विराट कोहली को मिल चुका है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। ICC ODI cricketer of the year जो है ये किसे चुना गया है, तो ये भी आपको याद रखना है कि ICC ODI cricketer of the year 2019 में जो है ये रोहित शर्मा को चुना गया है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और 2019 का जो है ये सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जो है ये किस आ, किस खिलाड़ी को चुना गया है, तो ये भी आपको याद रखना है कि 2019 में जो है सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी से जो चुना गया है वो बेन स्टोक्स को चुना गया, ठीक है। यहाँ पर पहले खिलाड़ी का पूछा गया था, ठीक है। और 2019 में जो है ये बेन स्टोक्स को चुना गया था। और बात कर ले टेस्ट में जो है टेस्ट ऑफ द ईयर किसे चुना गया है, test cricketer of the year 2019 में तो ये पैट कमिंस को चुना गया है जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि राजस्थान के कालबेलिया लोकगीतों और लोक नृत्यों को जो है यूनेस्को को अमृत सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में जो है किस वर्ष शामिल किया गया था, तो इसे जो है सूची में शामिल किया गया था, ये आपका 2010 में इसे शामिल किया गया था। तो 2010 जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे आया था दोस्तों कि मध्य मंडल, जिसको आप मीजोस्फीयर भी बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, के संदर्भ में जो है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है।
तो देखिए मीजोस्फीयर के संदर्भ में जो आपका कथन सही नहीं होता यहाँ पर, देखिए पहले तो सही जो होगा वो आपका होगा यह वायुमंडल का जो है तीसरा स्तर है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। यह प्रत्यक्षता जो है समताप मंडल के ऊपर होता है, ठीक है, और अंतरिक्ष में जो इस स्तर में प्रवेश करने वाले जो है उल्पिंड जल जाते हैं, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। लेकिन इसके संबंधित जो कथन सही नहीं था, इस स्तर में जो है बढ़ती हुई ऊंचाई के साथ जो है तापमान अत्यंत तीव्रता से बढ़ता है, तो ये जो है कथन आपका सही नहीं था, ठीक है, तो ऑप्शन थ्री जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है दोस्तों कि मनुष्य के हृदय की आलिंद की दीवार जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोस्टाइड हार्मोन का स्रावी करती है, वह हार्मोन सॉरी वो हार्मोन कौन सी होती है, ठीक है। तो देखिए वो जो आपका हार्मोन होता है वो एन एफ हार्मोन होता है, ठीक है, तो ए एन एफ हार्मोन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे आता है दोस्तों कि भूकंप को मापने में जो है प्रयुक्त तीव्रता के पैमाने की सीमा क्या है। तो देखिए भूकंप को मापने की जो प्रयुक्त तीव्रता का जो पैमाना है यानी सीमा है वो एक से बारह तक है, तो एक से बारह जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पे आता है दोस्तों कि सागा दावा प्रसिद्ध बौद्ध त्योहारों में से जो है एक है, निम्नलिखित में से जो किस राज्य में मनाया जाता है। तो देखिए ये जो सावा दावा जो है ये आपका त्यौहार जो है ये आपका सिक्किम राज्य में मनाया जाता है, तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है दोस्तों कि भामती साई प्रणीत का संबंध जो ये किस खेल से है। तो देखिए भामी दीप्ति साई का जो संबंध है ये आपका बैडमिंटन से है, तो बैडमिंटन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है किस बॉलीवुड दिग्गज को 2018 में छियासठवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार के लिए चुना गया था। तो देखिए छियासठवें जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार के लिए जो चुना गया था वो अमिताभ बच्चन को चुना गया था, तो अमिताभ बच्चन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि इंसुलिन की कमी के कारण जो है निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी होती है। तो देखिए इंसुलिन की कमी के कारण से जो है आपका डायबिटीज यानी मधुमेह रोग होता है, ठीक है, तो ऑप्शन थ्री मधुमेह जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट जिसको आप शॉर्ट फॉर्म ई आई यू भी बोलते हैं, उसके अनुसार जो है 2019 में विश्वव्यापी कैंसर तैयारी सूचकांक में जो है भारत का कौन सा स्थान था। तो भारत की जो रैंकिंग रही थी ई आई यू में वो 19वें स्थान पर रहा था, तो 19वां जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पे आया था दोस्तों कि देश के जो है 10 परसेंट क्षेत्रफल में फैली हुई भारत की सबसे बड़ी नदी द्रोण कौन सी है। तो देखिए सबसे बड़ी जो नदी द्रोण है भारत में वो गोदावरी है, तो गोदावरी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे आता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है किसने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो है बॉम्बे के गोवालिया टैंक मैदान में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को जो है ध्वज फहराया था, ठीक है, तो देखिए बॉम्बे के ग्वालिया टैंक मैदान में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का ध्वज फहराए थे, ये अरुणा आसफ अली ने जो है फहराया था, ठीक है। तो अरुणा आसफ अली जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। तो देखिए ये जो आपका पार्ट वन वीडियो है दोस्तों, ठीक है, यदि अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप इजीली जो है वहाँ से टेलीग्राम पे जाके जो है टोटल सारे शिफ्टों का जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में जो आप अपना क्वेश्चन जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट्स को अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम में जुड़कर जो है इस पीडीएफ को जो है प्राप्त कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए तो आप कमेंट करके जो है ये बता सकते हैं कि हाँ सर मुझे पार्ट टू चाहिए, ठीक है। तो चल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.